Hello friends, welcome to our YouTube channel Astrology Tips Hindi में आज की वीडियो सकट चौथ व्रत 2022, 20 या 21 जनवरी, पूजा का शुभ मुहूर्त, चंद्रोदय का समय, संपूर्ण पूजा विधि। मान्यताओं के अनुसार किसी भी शुभ कार्य की शुरुआत से पहले भगवान गणपति जी की पूजा अर्चना की जाती है। प्रत्येक महीने में दो बार Chaturthi Tithi आती है, एक Shukla Paksha में जिसे Vinayaki Chaturthi के नाम से जाना जाता है और दूसरे Krishna Paksha में जिसे संकष्टी चतुर्थी कहा जाता है। सकट चौथ सभी संकटों का नाश करने वाला होता है, इसलिए इसे संकटा चौथ के नाम से भी जाना जाता है। Chaturthi Tithi भगवान श्री गणेश जी को समर्पित है, इसलिए इस तिथि पर भगवान श्री गणेश जी की विधि विधान से पूजा करने से व्रती की सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं और सभी बिगड़े हुए काम बन जाते हैं। माघ माह में आने वाली सकट चौथ का खास महत्व है। इसे Tilkut Chauth, संकटा चौथ, Magha Chaturthi, संकष्टी चतुर्थी के नाम से भी जाना जाता है। पंचांग के अनुसार साल 2022 माघ मास के Krishna Paksha की Chaturthi Tithi 21 जनवरी दिन शुक्रवार को पड़ रही है। आज इस वीडियो में हम आपको संकष्टी चतुर्थी व्रत के महत्व, तिथि, शुभ मुहूर्त और पूजा विधि के बारे में बताएंगे। इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल Astrology Tips Hindi में सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब करें, जिससे आपको हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। साथ ही बेल आइकन को भी जरूर क्लिक करें। तो चलिए अब वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जानते हैं संकष्टी चतुर्थी व्रत के महत्व के बारे में। Chaturthi Tithi भगवान श्री गणेश जी को अति प्रिय है, इसलिए संकष्टी चतुर्थी के दिन भगवान गणेश जी के पूजन और उपवास करने से व्रती को भगवान गणेश जी के आशीर्वाद से सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है और सभी कार्य सिद्ध होते हैं। इस तिथि पर भगवान गणपति जी के पूजन के साथ ही चंद्र पूजन भी बहुत ही शुभ माना जाता है, यानी रात्रि के समय में चंद्रमा को जल अर्पित करने के बाद ही यह व्रत पूरा होता है। माना जाता है कि संकष्टी चतुर्थी का व्रत रखने से कुंडली और विवाह से संबंधित दोष दूर होते हैं। वहीं जिन लोगों को शिक्षा से संबंधित बाधाओं का सामना करना पड़ रहा हो, उन्हें भी संकष्टी चतुर्थी का व्रत रखने की सलाह दी जाती है। जो भक्त पूरी भक्ति भाव और निष्ठा से इस दिन व्रत रखता है, भगवान श्री गणेश जी की कृपा से उसकी सभी मनोकामनाएं जल्द ही पूर्ण होती हैं और साथ ही उन्हें बल बुद्धि विद्या का वरदान प्राप्त होता है। बात करते हैं साल 2022 संकष्टी चतुर्थी व्रत की तिथि और शुभ मुहूर्त के बारे में। साल 2022 माघ मास के Krishna Paksha की Chaturthi Tithi 21 जनवरी दिन शुक्रवार को पड़ रही है। Chaturthi Tithi का प्रारंभ होगा 21 जनवरी की सुबह आठ बजकर इक्यावन मिनट से। Chaturthi Tithi समाप्त होगी 22 जनवरी की सुबह नौ बजकर चौदह मिनट पर। अभिजीत मुहूर्त 21 जनवरी दोपहर बारह बजकर ग्यारह मिनट से बारह बजकर चौवन मिनट तक। यह समय गणेश जी की पूजा के लिए भी उत्तम समय है। चंद्रोदय का समय 21 जनवरी शुक्रवार रात्रि नौ बजकर पच्चीस मिनट पर। अब बात करते हैं संकष्टी चतुर्थी व्रत की पूजा विधि के बारे में। भगवान गणपति जी में आस्था रखने वाले लोग संकष्टी चतुर्थी पर व्रत रखकर और उन्हें प्रसन्न करके मनचाहे फल की कामना करते हैं। इस तिथि पर व्रत के लिए सुबह स्नान आदि करके स्वच्छ कपड़े पहने, संभव हो तो इस व्रत पर पीले वस्त्र धारण करें। अब पूजा के लिए एक चौकी ले और उस पर गंगा जल छिड़क कर उसे पवित्र करें। अब पीले रंग का कपड़ा बिछाकर भगवान गणेश जी की प्रतिमा को स्थापित करें। भगवान गणपति जी के समक्ष कलश स्थापना करते हुए पूजा में तिल के लड्डू, रोली और मूली, गुड़, चावल, तांबे के लोटे में जल, धूप, फूल माला, प्रसाद के रूप पर केला और मोदक अर्पित करें। भगवान गणेश जी को दुर्वा अति प्रिय है, इसलिए संभव हो तो भगवान जी को दुर्वा भी अर्पित करें। भगवान गणेश जी के मंत्र ओम गण गणपति नमः मंत्र का जप करें। अब भगवान गणपति जी की व्रत कथा सुने और आरती गाएं। शाम को चंद्रमा को अग्र देकर व्रत पूर्ण करें। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो ये वीडियो अपने दोस्तों से शेयर करें और अपने विचार हमसे कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। आगे के ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो के लिए आज ही Astrology Tips Hindi में चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.